हेलो दोस्तो स्वागत है आपका आपके अपने चैनल उपचार नुसके में हम उपचार नुसके चैनल में रोजाना एक लिटेस्ट वीडियो अपडेट करते हैं अगर आप हमसे जुड़ना चाहते हैं तो आप उपचार नुसके चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही बेल आइकन को क्लिक करें जिससे आपको हमारे द्वारा अपलोड की गई वीडियो सबसे पहले देखने को मिलें बात्रूम से जुड़े वास्तु टिप्स आर्थिक परिशानिया तुरन करें दूर वास्तु शास्त्र का हमारे जीवन पर काफी गहरा असर पड़ता है वास्तु शास्त्र जीवन में सुकसंब्रती लाने का एक बहतर उपाय माना जाता है घर का हर कमरा और हिस्सा घर में रहने वाले सबस्यों के लिए काफी महतुपूर्ण होता है आज हम बात करेंगे बातरूम से जुड़े वास्तु दोश के बारे में बातरूम में यदि वास्तु दोश हो तो इसका सीधा असर घर में रहने वारे व्यक्तियों के स्वास्त पर पड़ता है और साथ ही घर के आर्थिक परिशानी का कारण भी बनता है इसलिए घर के सभी कमरों के सांसान बातरूम के वास्तू पर भी ध्यान देना जरूरी है तो चलिए जानते हैं बातरूम से जुड़े वास्तू टिप्स के बारे में बातरूम हमेशा सही दिशा में बनाए वास्तो सासर अनुसार बात्रूम हमेशा घर के उत्तर परश्चिम दिशा में बनाना शुब माना जाता है और यदि बात्रूम इस दिशा में ना हो तो इस स्थिती में आप नल और शावर को उत्तर दिशा में लगवा सकते हैं इससे आपके घर में कभी भी आर्थिक परेशानी नहीं आएगी और घर में खुशाली हमेशा बनी रहेगी बात्रूम में पानी की सही दिशा घर के बात्रूम में पानी का निकास उततर या फिर पूर्विधिशा की ओर होना शुब माना जाता है वास्तो अनुसार ऐसा माना जाता है कि जिस घर के बाथरूम में पानी का निकास दक्षिन की ओर होता है वहां आर्थिक परिशानी और पारिवारी कला हो सकते हैं यही नहीं बातरूम में पानी का निकास दक्षन की और होने पर परिवार के सदशों की सेहत पर भी इसका नेगेटिव असर पढ़ता है. बातरूम में लगे शीशे बातरूम में लगा शीशा और दर्वाजे का मौ आमने सामने नहीं होना चाहिए इससे घर में नेगेटिव एनरजी प्रवेश्ट करती है और घर में तनाव की स्थिती बनी रहती है ऐसे में यदि बातरूम के दर्वाजे के ठीक सामने सीशा हो तो उसकी दिशा बदल लें यदि ऐसा करपाना संभव ना हो तो इस नेगेटिविटी से बचने के लिए आप बातरूम के दरवाजे पर क्रिस्टल बॉल लटका सकते हैं बातरूम में बिजली के उपकरन और सामान बातरूम में बिजली के बल बादी हमेशा दक्षिर पूर्विदिशा में ही लगाने चाहिए बातरूम में रखी बाल्टी या तब कभी भी खाली नहीं रखने चाहिए खाली बाल्टी आर्थिक परिशानी का कारण बनती है इसलिए बात्रूम में हमेशा पानी की बाल्टियों को भर कर रखें बात्रूम में नीले रंग की बाल्टी रखना बहुत ही शुब माना जाता है खराब नलों को तुरं ठीक करवाएं वास्तो शास्तर अनुसार बात्रूम में नल का टपकना शुब नहीं माना जाता यदि बात्रूम में नल से पानी टपकता हो तो उसे तुरंथी ठीक करवा लेना चाहिए और बीज वीच में पानी की टंक्यों साफ करवाते रहना चाहिए ऐसा करने से आपको कभी भी धनसंब पात्रूम की दक्षिर दिशा या फिर पश्चिर दिशा में ही रखना चाहिए दोस्तो अगर आपको हमारे द्वारा दी गई ये सभी जानकारियां पसंद आई हो तो आप उप्चार्ण उसके चैनल को सब्सक्राइब लाइक और शेयर करना ना भूलें